प्रिज्म एक डिवाइस है जिसको हम लाइट को बेंड करने के लिए यूज़ करते हैं। अगर लाइट रे की डायरेक्शन चेंज करनी है तो उसके लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं? एक प्रिज्म यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, प्रिज्म का एक और काम होता है जिसको हम बोलते हैं dispersion of light. क्या बोलते हैं उसको? Dispersion of light. Dispersion का मतलब होता है जैसे जो व्हाइट लाइट होती है उसमें सेवन कलर मिक्स होते हैं, तो सेवन कलर की लाइट को अगर सेपरेट करना हो तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? डिस्पर्शन। मतलब कि जो व्हाइट लाइट होती है आपको पता होगा कि उसमें सेवन कलर्स होते हैं। कौन कौन से कलर होते हैं? ठीक है, और अगर हम इधर से इधर जाएंगे वॉयलेट से रेड की तरफ, तो लाइट की जो वेवलेंथ है वो क्या होगी? इंक्रीज होगी। सबसे कम वेवलेंथ किसकी है? वॉयलेट कलर की, और सबसे ज़्यादा किसकी है? रेड कलर की। Lambda for violet is less than lambda for red. ठीक है ना, ये चीज़ हमको याद रखनी है। ये चीज़, इतनी चीज़ें हमको पता है। अब जो वाइट लाइट होती है उसमें सेवन कलर की लाइट मिक्स होती है, तो अगर उन सेवन कलर्स को हमें सेपरेट करना हो तो उसके लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं? एक प्रिज्म। तो प्रिज्म में ऐसा क्या खास होगा कि वो सेवन कलर की जो लाइट होती है या वाइट लाइट जो होती है उसमें से सेवन कलर को सेपरेट कर देता है। तो इसको हम डिटेल में समझेंगे। मान लो कि ये कोई प्रिज्म है और इसके ऊपर आप वाइट लाइट इंसिडेंट कर रहे हो। कौन सी लाइट इंसिडेंट करनी है? वाइट। ये है वाइट लाइट। ठीक है, जैसे हम वाइट लाइट को इस पॉइंट के ऊपर इंसिडेंट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, अब जो लाइट है देखो इस वाइट लाइट में सेवन कलर की लाइट मिक्स है, मतलब इसमें रेड कलर भी है, वॉयलेट कलर भी है, और जितने भी कलर्स हैं सेवन कलर्स वो सारे के सारे इसमें मिक्स होंगे, तभी वाइट बनता है। वाइट एक्चुअल में कलर नहीं होता। वाइट कब बनता है? जब सेवन कलर की लाइट आपस में मिक्स होती है तो वो वाइट कलर की आपको दिखाई देती है। अगर इस ट्यूबलाइट को देखो आप, ट्यूबलाइट या जो वाइट कलर के लाइट के सोर्स होते हैं तो उनसे कौन से कलर की लाइट एमिट हो रही होती है? हमेशा सेवन कलर की लाइट एक साथ एमिट हो रही होती है, और सेवन कलर की लाइट का जो मिक्सचर होता है वो हमेशा वाइट होता है। तो यहाँ पे वाइट लाइट आपने इंसिडेंट की तो इसमें रेड कलर भी है, वॉयलेट कलर भी है, येलो कलर भी है, सारे के सारे कलर मिक्स हैं, और सबके लिए एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है? सेम, क्योंकि सारे के सारे इसमें मिक्स है। ठीक है, अब ये जो लाइट रे है, ये जो लाइट यहाँ पे इंसिडेंट होगी, अब ये रेयरर से डेंसर मीडियम में जा रही है, तो इसको किधर बैंड होना है? Towards the normal. लेकिन यहाँ पे खास बात यह है कि जो सेवन कलर की लाइट होती है उसका जो बिहेवियर होता है वो उसके लिए इस प्रिज्म का जो बिहेवियर होगा या इस डेंसर मीडियम का जो बिहेवियर होगा वो सबके लिए अलग-अलग होगा। मतलब ये जो ग्लास है जिसका ये प्रिज्म बना हुआ है, इस ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो अलग-अलग वेवलेंथ की लाइट के लिए या अलग-अलग कलर की लाइट के लिए अलग-अलग होता है, सबके लिए सेम नहीं होता, है ना। जैसे <clears throat> इसको हम एक फॉर्मूले से समझेंगे, इस फॉर्मूले को हम बोलते हैं कोची फॉर्मूला। क्या बोलते हैं इसको?
Cauchy formula, A plus B upon lambda square plus C upon lambda power four and so on. ये ए बी सी यहाँ पे कॉन्स्टेंट्स है और लैम्डा क्या है यहाँ पे, वेवलेंथ ऑफ द लाइट, और म्यू क्या है यहाँ पे, refractive index of the, of the medium for the light. तो ये जो म्यू है ये refractive index of the medium for light, और लैम्डा क्या है, wavelength of the light. Suppose करो अगर मैं वॉयलेट कलर की लाइट को देखता हूँ तो वॉयलेट कलर की जो वेवलेंथ है वो सबसे कम है, है ना। तो लैम्डा अगर इसके लिए सबसे कम होगा तो म्यू की वैल्यू क्या आएगी, सबसे ज़्यादा। और रेड कलर के लिए देखें तो इसके लिए लैम्डा क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। इन सेवन कलर में, कलर में से रेड कलर की लाइट के लिए वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, इसका मतलब लैम्डा अगर ज़्यादा होगा तो म्यू क्या आएगा, कम आएगा, क्योंकि ये एक तरह से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया ना। तो हम क्या बोलेंगे कि जो वॉयलेट कलर है उसके लिए जो मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा वो रेड कलर की कंपैरिजन में क्या होगा, ज़्यादा होगा। ये बात समझ में आई क्या? इसको हम बोलते हैं Cauchy formula, Cauchy's formula. Cauchy formula आपको क्या बताता है, मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और लाइट की वेवलेंथ के बीच में रिलेशन बताता है। उसके अकॉर्डिंग हम ये डिसाइड कर पाते हैं कि लाइट की वेवलेंथ अगर मान लो लैम्डा है तो उससे मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उस लाइट के लिए कितना होगा। अलग अलग कलर की जो लाइट होती है उसके लिए सेम मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी अलग अलग होगा। ये ग्लास एक ही है, है ना, लेकिन इस पे जब रेड कलर की लाइट आप इंसिडेंट करोगे उसके लिए इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा। लेकिन अगर इसके ऊपर वॉयलेट कलर की लाइट आप इंसिडेंट करोगे तो इस मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है यानी ग्लास का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो वॉयलेट कलर के लिए क्या होगा, ज़्यादा। मतलब ये जो सेम मीडियम है ये अलग अलग कलर की लाइट के लिए अलग अलग टाइप से बिहेव करेगा। किसी के लिए ज़्यादा डेंस होगा, किसी के लिए कम डेंस होगा। डेंस तो सबके लिए, एयर या वैक्यूम के कंपेरिजन में तो ये डेंस ही होगा, लेकिन किसी के लिए थोड़ा ज़्यादा डेंस होगा, किसी के लिए थोड़ा कम डेंस होगा। तो वो इस फॉर्मूले से अपन डिसाइड करेंगे कि किसके लिए ज़्यादा डेंस है, किसके लिए कम डेंस है। ये एक चीज़ हमको यहाँ पे समझ में आ रही है कि वॉयलेट कलर के लिए ये जो ग्लास होगा ये ज़्यादा डेंस होगा, और ज़्यादा डेंस होगा तो ये क्या करेगा, लाइट रे को अपनी इनिशियल डायरेक्शन से ज़्यादा बेंड करेगा। भाई लाइट रे को बेंड करने का काम कौन कर रहा है यहाँ पे, बताओ? लाइट रे को बेंड करने का काम किसने किया, मीडियम ने। तो मीडियम जितना ज़्यादा डेंस होगा, ये मीडियम जितना ज़्यादा डेंस होगा उतना ज़्यादा बेंड करेगा टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो ये जो लाइट रे है ये अपनी इनिशियल डायरेक्शन से, ये जो इसकी इनिशियल डायरेक्शन है इससे ये बेंड होगी। अब सबसे ज़्यादा जो कलर बेंड होगा, यहाँ पे सेवन कलर की लाइट आपने इंसिडेंट की, सबसे ज़्यादा बेंडिंग किसकी होगी, जिसके लिए वेवलेंथ, जिसके लिए मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज़्यादा है। मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट कलर के लिए ज़्यादा है, इसका मतलब वॉयलेट कलर सबसे ज़्यादा बेंड होगा टुवर्ड्स द नॉर्मल। ये सबसे ज़्यादा बेंड हुआ, ये है वॉयलेट कलर सपोज, ठीक है। और रेड कलर क्या होगा, सबसे कम बैंड होगा, ठीक है। रेड कलर मान लो ये है तो रेड कलर सबसे कम बैंड हो रहा है। समझ में आ रही है ये बात? मतलब violet colour towards the normal ज़्यादा बैंड हुआ, red colour towards the normal come bend हुआ। मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वॉयलेट और रेड कलर के लिए अलग अलग है, मतलब अलग अलग टाइप से ये मीडियम बिहेव कर रहा है दोनों कलर की लाइट के लिए। अब यहाँ से अगेन ये जो लाइट रेज है ये डेंसर से रेयरर मीडियम में जाएंगी, तो इनको किधर हटना है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल। तो अगर यहाँ पे हम लोग एक नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, है ना, तो ये वाली जो रेड कलर की लाइट है ये कम बैंड होगी, क्योंकि इसके लिए तो मीडियम कम डेंस था, तो ये डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जा रही है, तो इसको away from the normal bend होना है। लेकिन क्योंकि ये मीडियम रेड कलर की लाइट के लिए कम डेंस था इसलिए ये कम बैंड होगी, जबकि वॉयलेट कलर की लाइट के लिए यही मीडियम ज़्यादा डेंस था, इसका मतलब ये ज़्यादा डेंसर मीडियम से बाहर निकल रही है, इसका मतलब ये इनिशियल डायरेक्शन से ज़्यादा बैंड होगी, ये थोड़ा कम बैंड होगी। रेड कलर क्या होगा, इनिशियल डायरेक्शन से, देखो इनिशियल डायरेक्शन जो है ना उससे थोड़ा सा कम बैंड होगा, इस तरीके से बैंड होगा। ये ज़्यादा बैंड हो रहा है, ये कम बैंड होगा। ये दोनों बातें समझ में आई क्या? अब यहाँ पे जब आप स्क्रीन के ऊपर देखोगे, मान लो आपने यहाँ पे स्क्रीन रखा हुआ है, तो स्क्रीन के ऊपर आपको वॉयलेट कलर तो नीचे दिखेगा और रेड कलर सबसे ऊपर दिखेगा। अच्छा, एकदम मिड में कौन सा कलर दिखेगा आपको? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो मिड कलर है वो ग्रीन है, लेकिन ग्रीन कलर की जो वेवलेंथ है वो मीन वेवलेंथ नहीं होती। अगर मैं वॉयलेट कलर और रेड कलर की वेवलेंथ का मीन या एवरेज करता हूँ तो मुझे जो वेवलेंथ मिलेगी, जैसे सपोज करो इधर से इधर जा रहे हो तो वेवलेंथ क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। सपोज करो वॉयलेट कलर की वेवलेंथ है टेन और यहाँ पे बढ़ते बढ़ते ये हो गई हंड्रेड, तो ten plus hundred by two कितना आएगा, फिफ्टी फाइव। तो फिफ्टी फाइव जो वेवलेंथ होगी वो ग्रीन कलर की नहीं होती है, वो येलो कलर की होती है। तो मीन कलर किसको हम मानेंगे, येलो कलर को। याद रखना है, येलो कलर को हम मीन कलर एज्यूम करेंगे। ये है मीन कलर, ठीक है, समझ में आई क्या बात? मीन कलर कौन सा होगा, येलो। तो एकदम बीच में जो आपको मिलेगा, एकदम मिड में जो आपको लाइट रे मिलेगी वो कौन से कलर की मिलेगी, येलो की मिलेगी। तो येलो सबसे बीच में होगा। बातें समझ में आई क्या? तो ये जो फिनोमेना हुई कि यहाँ पे जो सेवन कलर की लाइट आपने इंसिडेंट की, जिसको हमने व्हाइट लाइट बोला, वो अपने सेवन कलर्स में यहाँ पे सेपरेट हो गई और स्क्रीन के ऊपर सेवन के सेवन कलर आपको अलग अलग दिखाई दे रहे हैं। इस फिनोमेना का नाम क्या है, dispersion of light. क्या बोलेंगे इसको, डिस्पर्शन, dispersion of light. ये वर्ड याद रखना है, डिस्पर्शन वर्ड इसके लिए यूज किया जाता है जब व्हाइट लाइट को हम सेवन कलर्स में सेपरेट करते हैं। अब इसके लिए दो तीन टेक्निकल चीजें हैं जो हमको कैलकुलेट करनी है। जैसे यहाँ पे ये जो प्रिज्म है ये इन लाइट रेज को जब सेपरेट करेगा तो कोई भी प्रिज्म लाइट रेज को जब सेपरेट करता है तो वो कितना डेविएशन कर पाता है, मतलब कितना उनको सेपरेट कर पाता है। तो उसको कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे जो रेड कलर की लाइट है और जो वॉयलेट कलर की लाइट है इनका जो एंगल ऑफ डेविएशन है वो कैलकुलेट करेंगे और फिर उनको आपस में सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। जैसे देखो इनिशियल डायरेक्शन लाइट है कि ये थी, जो रेड कलर की लाइट है वो फाइनली इस डायरेक्शन में जा रही है, तो ये वाला जो एंगल होगा इसको हम बोलेंगे angle of deviation for red colour, समझ में आया। और ये जो वॉयलेट कलर की लाइट है ये इधर जा रही है फाइनली, तो इसको पीछे बढ़ा दो, इसको पीछे बढ़ाने पे ये जो एंगल आपको मिलेगा इनिशियल डायरेक्शन से वॉयलेट कलर की लाइट कितना बेंड हो रही है उसको देख लो, और ये जो एंगल आएगा एक तरह से ये वाला एंगल, इसको हम क्या बोलेंगे, angle of deviation for violet colour, समझ में आया क्या। और इनका जो डिफरेंस होगा delta V minus delta R, मतलब ये बीच में जो एंगल बन रहा है ना ये वाला, ये टोटल कितना है डेल्टा वी, इतना कितना है डेल्टा आर, तो ये वाला कितना होगा delta V minus delta V minus delta R, और इसी को हम बोलते हैं एंगुलर डिस्पर्शन। क्या बोलते हैं इसको, एंगुलर डिस्पर्शन। एंगल कैलकुलेट कर लिया मतलब अपन ने, एंगुलर डिस्पर्शन बोलेंगे। अब जो एंगल एंगल ऑफ डेविएशन है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ में एक रिलेशन होता है जो हमको पता है। क्या रिलेशन होता है, delta equals to mu minus one into A. याद है क्या सबको? अगर मैं इस फॉर्मूले को यूज करूं फॉर वॉयलेट कलर, तो वॉयलेट कलर के लिए मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, म्यू वी, तो डेल्टा इसके लिए अलग आएगा, इसको डेल्टा वी लिख देते हैं, यह आएगा mu V minus one into A. Angle of prism तो सेम ही रहेगा, इसमें कोई डिफरेंस नहीं आएगा। और रेड कलर के लिए एंगल ऑफ डेविएशन कितना आएगा बताओ, ये आएगा mu R minus one into A, समझ में आया। और इन दोनों को यहाँ पे पुट कर दो, डेल्टा वी और डेल्टा आर को, तो सॉल्व करने पे क्या आएगा, डेल्टा वी की वैल्यू है mu V minus one into A, minus करना है इसमें से mu R minus one into A. देखो ये अंदर मल्टीप्लाई करोगे ना इससे, तो आप एक काम करो एक कॉमन ही ले लो, तो ये आएगा म्यू वी माइनस वन, फिर ये माइनस म्यू आर और ये माइनस माइनस प्लस बनेगा, तो ये वन तो यहाँ पे कैंसिल, और आंसर क्या आएगा, ये आएगा mu V minus mu R into A, समझ में आया। तो ये है एंगुलर डिस्पर्शन का फॉर्मूला, है ना। एंगुलर डिस्पर्शन अपन कैलकुलेट करके बताते हैं। अगर डिस्पर्शन के बारे में आपको पूछा जाता है एग्जाम में तो आपको डायग्राम बनाना है और ये एक्सप्लेन करना है कि क्यों यहाँ पे वॉयलेट कलर ज़्यादा बेंड हुआ, रेड कलर कम क्यों बेंड हो रहा है, और उसके बाद में क्या कैलकुलेट करके बताएंगे एंगुलर डिस्पर्शन कि इस प्रिज्म ने कितना एंगुलर डिस्पर्शन किया है। तो एंगुलर डिस्पर्शन किन किन चीज़ों पे डिपेंड करेगा, एक तो डिपेंड करेगा मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे, है ना, जो वॉयलेट कलर के लिए और रेड कलर के लिए अलग अलग है, है ना, और एक डिपेंड करेगा एंगल ऑफ प्रिज्म के ऊपर। ये वाला जो एंगल ऑफ प्रिज्म है ये जितना ज़्यादा होगा एंगुलर डिस्पर्शन उतना ही ज़्यादा होगा, मतलब ये लाइट रेज ज़्यादा फैलेंगी। फिर जितना एंगल ऑफ प्रिज्म ज़्यादा होता है, जितना ये ऐसे चौड़ा प्रिज्म होगा, तो यहाँ पे ये जो लाइट रेज जब स्प्रेड होंगी तो ये बड़े एंगल से स्प्रेड होंगी। लेकिन अगर ये पतला प्रिज्म है, एकदम पतला सा है, तो उस कंडीशन में जो ये एंगल ऑफ एंगुलर डिस्पर्शन क्या होगा, कम होगा, क्योंकि ए की वैल्यू कम होने पे एंगुलर डिस्पर्शन क्या आएगा, कम, तो ये एंगल छोटा बनेगा, मतलब एक छोटे से एंगल पे ये सारे के सारे कलर आपको मिल रहे होंगे, मतलब जो डिस्पर्शन है वो उस कंडीशन में थोड़ा कम रहेगा। तो एंगल ऑफ प्रिज्म के ऊपर ये वैल्यू डिपेंड करती है। एक और चीज़ यहाँ पे गौर करने वाली है जिसको हम बोलते हैं डिस्पर्सिव पावर। डिस्पर्सिव पावर का मतलब है कि कोई भी प्रिज्म है वो लाइट रेज को सेपरेट करने के लिए, इस तरीके से सेपरेट करने के लिए कितना पावरफुल है, तो उसको हम बोलते हैं डिस्पर्सिव पावर। उसका जो फॉर्मूला होता है ना, डिस्पर्सिव पावर, डिस्पर्सिव पावर को हम ओमेगा के सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है angular dispersion divided by mean deviation. Angular dispersion, angular dispersion divided by mean deviation. Mean deviation का मतलब, मीन डेविएशन मतलब मीन कलर के लिए डेविएशन कितना है, तो मीन कलर कौन सा है, येलो कलर, तो येलो कलर के लिए डेविएशन कितना होगा, ये वाला जो एंगल है ना, इसको हम क्या बोलेंगे, मीन डेविएशन डेल्टा वाई। ठीक है, तो फॉर्मूला क्या बना, एंगुलर डिस्पर्शन का फॉर्मूला है delta V minus delta R divided by क्या करना है, डेल्टा वाई। और delta V minus delta R हमने ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखा है, ये वैल्यू आप पुट कर सकते हो, ये बनेगा mu V minus mu R into A. Divide, divide किससे करना है, डेल्टा वाई मतलब येलो कलर के लिए एंगल ऑफ डेविएशन। इसी तरीके से आप येलो कलर के लिए कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पे म्यू वाई आएगा बस। तो फॉर्मूला बनेगा म्यू, क्या लिखना है, mu Y minus one into A, A से ए कैंसिल हो जाएगा, बाकी जो बचा है वो फॉर्मूला है। ठीक है, कई बार बुक्स में इस मेन कलर को हम सिंपल म्यू से रिप्रेजेंट कर देते हैं। ये मेन कलर कौन सा होता है, येलो कलर। येलो कलर के लिए मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उसको हमने म्यू वाई के सिंबल से यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है। कई बार बुक्स में इसको सिंपल म्यू लिख देते हैं, जैसे नोट्स में भी हमने इसको सिंपल म्यू लिखा है। तो ये म्यू क्या है, मीन कलर के लिए एंगल ऑफ मीन कलर के लिए मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मतलब म्यू वाई है ये। तो दो चीज़ें इसमें कैलकुलेट करके बतानी है कि एंगुलर डिस्पर्शन कितना होगा और डिस्पर्सिव पावर कितनी होगी प्रिज्म की, और डिस्पर्शन किस तरीके से हुआ, लाइट किस तरीके से सेपरेट हुई, ये भी आपको समझ में आया होगा। इसके लिए कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे हम, कोची फॉर्मूला यूज़ करेंगे और इससे हम उसको एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है।